हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम जितनी भी Uttar Pradesh स्टेट से रिलेटेड स्टैटिक और और भी जितनी भी रेलिवेंट जीके है वो डिस्कस करेंगे। तो let's start. Yup, before starting हम ये देख लेते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो हम Uttar Pradesh स्टेट की State Symbols, History, Geography और quick facts, Rivers, Flora and Fauna, Demography, Constitutional setup, agriculture, वहाँ का Climate, National Park and Wildlife Sanctuary, Industries, Folk Dances, cities and district, ठीक है, ये जनरल है। इस तरीके की सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और भी इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे Dams, ओके, Tribes क्या हैं, क्या इस अवार्ड्स हैं, ओके, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो let's start. सबसे पहले तो आ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बहुत ही खूबसूरत आ, आ, चंद लाइनें हैं जो कि रस्किन बॉन्ड ने Uttar Pradesh के लिए बोली थी, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो उन्होंने बोला था कि I had been to other countries in Europe, Asia and the Middle East, but none of them had provided even half as much variety और so much to see and experience and remember as this one state in northern India. वो कहते हैं कि वो बहुत सारी कंट्रीज़ में गए हैं, लेकिन किसी भी कंट्री में उन्हें इतनी वैरायटी, इतना एक्सपीरियंस या इतनी चीज़ें याद रखने को नहीं मिली हैं जो कि उन्हें UP में मिली हैं, राइट। अगर और फिर वो कहते हैं कि आप अगर ऑस्ट्रेलिया के एक छोर से दूसरे छोर पे जाएं तो आपको एक ही तरह के लोग मिलेंगे जिन्होंने, जिनका पहनावा एक होगा, रहने का तरीका एक होगा, खाने का तरीका भी एक होगा, और इवन उनका म्यूज़िक में टेस्ट भी सेम होगा, ओके। तो अगर आप इस यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो ये दुनिया की सारी कंट्रीज़ में आपको देखने को मिलेगी, लेकिन अगर आप Uttar Pradesh की बात करें तो ये खुद में एक दुनिया है। तो ये वर्ड्स हैं रस्किन बॉन्ड के, जो कि फेमस इंडियन राइटर रहे हैं, ओके। आ, तो अब स्टार्ट करते हैं अपना कंटेंट। सबसे पहले तो कुछ बेसिक फैक्ट्स देखते हैं UP से रिलेटेड। तो इसकी कैपिटल है लखनऊ, इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी, एरिया है इसका 243 286 स्क्वायर किलोमीटर, एरिया वाइज इसकी रैंक है फोर्थ। और अगर आप एरिया वाइज रैंक देखें तो इसमें नंबर वन रैंक है राजस्थान की, जो कि सबसे बड़ा स्टेट है एरिया वाइज India का। पॉपुलेशन रैंक है इसकी फर्स्ट। और अगर सेक्स रेशियो की बात करें तो 9012 फीमेल पर थाउजेंड मेल, राइट। लिटरेसी रेट की बात करें तो 69.7, टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 75 हैं। और इसका लेजिस्लेचर कैसा है, बाई कैमरल है, जिसमें 404 असेंबली सीट्स हैं, ओके, और लेजिस्लेटिव असेंबली सीट्स हैं और 100 लेजिस्लेटिव काउंसिल सीट्स हैं, राइट। अभी आप देखिए जितनी भी डिटेल्स हैं, ये लिटरेसी रेट की अगर बात करें तो ये 2011 के सेंसस के हिसाब से हैं। अभी 2021 का सेंसस कंडक्ट होना है तो वो आपको आगे चल के मैं उस पर वीडियो लेके आऊँगा। आ, तो टोटल लोकसभा की सीट्स हैं 80, राज्यसभा की सीट्स हैं 31। Date of creation Uttar Pradesh state actually में कब बन के बना था, 26 जनवरी 1950। इससे पहले की History मैं आपको ब्रीफ में अभी बताऊंगा। First chief minister Govind Ballabh Pant थे, फर्स्ट गवर्नर सरोजनी नायडू थी। हाईएस्ट पीक, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत लोगों को नहीं पता होता है, एमसॉट पीक जो कि शिवालिक हिल्स में है, इसकी हाइट है 3140 मीटर, राइट। उसके बाद अगर हम State Symbols की बात करें तो बारहसिंगा स्टेट एनिमल है, सारस क्रेन स्टेट बर्ड है, पलाश आपका स्टेट फ्लावर है और सीता अशोक ट्री यानी कि अशोक ट्री आपका स्टेट ट्री है UP का, राइट। उसके बाद अगर आप Geographic, अगर आप इसकी लोकेशन की बात करें UP का, तो आप ये देखिए India के मैप में ये इसकी लोकेशन है UP की, राइट। अब अगर Geography रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं UP के, तो ये नॉर्थ सेंट्रल ऑफ India में लोकेटेड है। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ये इसके I mean positions हैं, twenty three degree fifty two minutes to thirty degree twenty four degree minute north, ये लैटिट्यूड हैं। और लॉन्गिट्यूड की बात करें, देखिए लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ये दोनों आप यूज़ करते हो। लैटिट्यूड जो आप आ, ऐसे हॉरिजॉन्टल जो लाइन होती हैं ऐसे पैरेलल एक दूसरे को, ये लैटिट्यूड होती हैं, और जो ऐसे लाइन होती हैं, ठीक है, ये लॉन्गिट्यूड होती है। तो अगर आपको किसी भी जगह की पोजीशन निकालनी है, सपोज करो इस पॉइंट की पोजीशन निकालनी है, तो इस पॉइंट के अगर आप लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ऐसे दोगे, ये लैटिट्यूड हो गया, ये लॉन्गिट्यूड हो गया, जहाँ पे मीट करेंगे वो आपका पॉइंट हो जाएगा, राइट। उसके बाद इसकी लेंथ की बात करें तो 650 किलोमीटर तक है UP state east to west, और 240 किलोमीटर है south to north. Total area मैंने आपको बता ही दिया था 243 286 स्क्वायर किलोमीटर, ओके, यानी कि two lakh forty three thousand two eighty six square kilometre इसका टोटल एरिया है। फोर्थ इन पोजीशन है अगर आप एरिया वाइज बात करें, राजस्थान सबसे बड़ा, फिर एमपी, फिर महाराष्ट्र। इसकी बाउंड्री नौ स्टेट से टच करती है, जो कि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ स्टेट हैं, ठीक है, और कोई भी स्टेट India का इतनी ज़्यादा बाउंड्रीज नहीं है उसकी। तो जो जो बाउंड्रीज टच होती हैं जिन स्टेट से या यूनियन टेरिटरीज से, देखिए यूनियन टेरिटरीज यहाँ पे दिल्ली है, ओके। उसके बाद बाउंड्रीज़ की अगर आप बात करें तो हिमाचल प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और उत्तराखंड, ये सारे स्टेट से इसकी बाउंड्री टच करती हैं। इंटरनेशनल बॉर्डर UP का नेपाल के साथ है। लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट अगर एरिया वाइज बात करें तो लखीमपुर खीरी है। पॉपुलेशन वाइज अगर बात करें तो आगरा है, ओके। आ, ये देखिए ये UP का मैप है और ये बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं इसके, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड इवन, और ये छोटा सा बॉर्डर जो आप देख रहे हो ये बहुत हल्का सा माइन्यूट सा, ये हिमाचल प्रदेश के साथ है और नेशनल कैपिटल ऑफ दिल्ली यानी कि यूनियन टेरिटरी इसके साथ भी इसका बॉर्डर है। तो उसके बाद ये सारी डिस्ट्रिक्ट हैं, ये डिस्ट्रिक्ट मैप है UP का, टोटल पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट हैं, जिसमें कि आप देख सकते हो कि ये जो पिंक में है लखीमपुर खीरी, ये सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट है, ओके। नेक्स्ट is कुछ History रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं UP के। तो UP की History बहुत ही एंशिएंट और इंटरेस्टिंग रही है। आप अगर लेटर वैदिक एज की बात करें तो यहाँ पे ब्रह्मार्षि देश और मध्य देश, ठीक है, इसको बोला जाता था। यहाँ पे बहुत बड़े बड़े ऋषि मुनि हुए हैं वैदिक टाइम्स में, जैसे कि भारद्वाज ऋषि, गौतम ऋषि, ओके, वशिष्ठ ऋषि, विश्वामित्र ऋषि, वाल्मीकि, ये सारे ही इस स्टेट में रहे हैं। और बहुत सारी से, सेक्रेड बुक्स भी आर्यंस के टाइम पे यहाँ पे कंपोज करी गई हैं। दो बहुत बड़ी एपिक्स जो India की है, रामायण और महाभारत, वो भी Uttar Pradesh से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हैं, ओके। उसके बाद अगर आप सिक्स सेंचुरी बीसी की बात करो तो Uttar Pradesh दो न्यू रिलीजन से भी एसोसिएटेड रहा है, जैनिज्म और बुद्धिज्म। सारनाथ बुद्धा ठीक है, सारनाथ में ही आप बोल सकते हो कि बुद्धा ने अपना फर्स्ट सरमन दिया था और फाउंडेशन से अपने ऑर्डर के जो उन्होंने बनाए थे वो कुशीनगर Uttar Pradesh में है, जहाँ पे बुद्धा ने अपनी आखिरी साँसें ली थी। ठीक है, उसके बाद बहुत सारे आप सेंटर्स हैं Uttar Pradesh में जो कि मतलब सेंटर्स ऑफ लर्निंग रहे हैं एंशियंट टाइम में, जैसे कि अयोध्या हो गया, प्रयाग हो गया, वाराणसी, मथुरा। ठीक है, ये सारे सेंटर्स ऑफ लर्निंग थे। अगर आप मीडिवल पीरियड की बात करें तो Uttar Pradesh हालाँकि कुछ सालों के लिए मुस्लिम रूल के पास गया, हाँ ठीक है, तो उससे क्या हुआ कि एक आप बोल सकते हो कि एक हिंदू और इस्लामिक culture का एक नया ही मिश्रण मिला देखने को। रामानंद और उनके जो मुस्लिम डिसाइपल थे कबीर, तुलसीदास हो गए, सूरदास और भी जितने भी इंटेलेक्चुअल्स हैं जिन्होंने हिंदी की ग्रोथ के लिए काम किया है और बहुत सारी अदर लैंग्वेजेस के लिए काम किया है, वो सारे ही UP से बिलोंग करते थे। Uttar Pradesh की अगर बात करें, ठीक है, तो जो Uttar Pradesh का इंटेलेक्चुअल एक्सीलेंस था, ठीक है, जो आप बोल सकते हो वो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम भी काफ़ी आप बोल सकते हो कि प्रिजर्व था। अगर आप जो फ्रीडम स्ट्रगल की जो पहली अगर आप बात करें फ्रीडम स्ट्रगल की सबसे पहले कहाँ से शुरुआत हुई थी उसकी, जिसको सिपाही म्यूटिनी नाम से भी जाना जाता है, उसकी शुरुआत मेरठ से हुई थी। ओके, तो जिनकी मंगल पांडे उसमें काफ़ी उभर के आए थे। और अगर आप ब्रिटिश रूल की बात करें तो उस टाइम इस स्टेट को बोला जाता था north west north west province of Agra and Oudh. ठीक है, देखिए ओध जो ये ब्रिटिशर्स इसको ऐसे बोलते थे जिसका मतलब होता था अवध। ठीक है, तो ये एक तरह से अवध ही है जो ब्रिटिश इसको इस तरीके से लिखते थे और प्रोनाउंशिएट करते थे। और ब्रिटिश ने फिर आगरा और औध को कंबाइन किया एक प्रोविंस में, जिसको उन्होंने बोला United Province of Agra and Oudh. ठीक है, इन नाइनटीन ट्वेंटी इन और 1920 में जो प्रोविंस की कैपिटल थी वो इलाहाबाद से लखनऊ शिफ्ट कर दी गई, लेकिन जो वहाँ का हाई कोर्ट था वो अभी भी इलाहाबाद में ही रहा। इसका नाम और शॉर्टन कर दिया गया था टू यूनाइटेड प्रोविंसेस इन 1935 और जनवरी 1950 में यूनाइटेड प्रोविंसेस को वापस से Uttar Pradesh का I mean Uttar Pradesh नाम रखा गया था उसका, राइट। तो ये ब्रीफ History थी Uttar Pradesh की। ओके, अगर आप Constitutional setup की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पे Uttar Pradesh के पास एक गवर्नर है और एक I mean bicameral legislature है। जो लोअर हाउस है उसको विधानसभा बोलते हैं, जिसकी टोटल 404 सीटें हैं, जिसकी 403 मेंबर सिलेक्टेड होते हैं और एक नॉमिनेटेड होता है अपर हाउस से। विधान परिषद जिसकी 100 मेंबर्स हैं, जिसको आप लेजिस्लेटिव काउंसिल भी बोलते हो। ठीक है, तो UP में मैक्सिमम नंबर ऑफ लेजिस्लेटिव और असेंबली और काउंसिल सीट्स हैं, क्योंकि UP की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, तो यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल सीट सबसे ज़्यादा हैं और सबसे ज़्यादा लोकसभा और राज्यसभा की भी सीटें हैं। ठीक है, तो ये कहते हैं कि अगर सेंटर का आ, अगर आप सेंटर पे आपको पहुँचना है सेंटर लेवल पे, तो उसका रास्ता UP से ही होके जाता है। अगर आपके पास UP लोकसभा चुनाव में अगर आप UP का स्टेट जीत लेते हो तो आपके बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं सेंट्रल लेवल पे, राइट।
तो UP ने सबसे ज़्यादा आठ प्राइम मिनिस्टर दिए हैं इंडिया को, उनके नाम इस तरीके से हैं। जवाहरलाल नेहरू फूलपुर कॉन्स्टिट्यूंसी से जीते थे, लाल बहादुर शास्त्री इलाहाबाद से, इंदिरा गांधी रायबरेली, राजीव गांधी अमेठी, वीपी सिंह फतेहपुर, चंद्रशेखर बलिया, अटल बिहारी वाजपेयी फ्रॉम लखनऊ और नरेंद्र मोदी फ्रॉम वाराणसी, राइट। उसके बाद अगर आप Demographics की बात करें तो Uttar Pradesh की जो पॉपुलेशन है वो थ्री पॉइंट मतलब तीन दशमलव पाँच गुना बढ़ी है उन्नीस सौ एक से लेके दो सौ, दो हज़ार एक तक, ठीक है। यानी कि 2001 तक Uttar Pradesh की पॉपुलेशन वन सिक्सटी सिक्स मिलियन हो गई है। अगर आप करंट ईयर की बात करें तो ये एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि 237 मिलियन UP की पॉपुलेशन है अकेले, ठीक है, अकेले 237 मिलियन पॉपुलेशन है UP की, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पहला सेंसस कब हुआ था, 1901 में हुआ था, ओके, ब्रिटिश के टाइम पे। उसके बाद आ, इससे पिछला जो सेंसस हुआ था वो 2011 में हुआ था। अब 2021 में आ, सेंसस होना है और ऐसा आक-, आकलन किया जा रहा है कि 2021 तक इन UP की पॉपुलेशन 237 मिलियन हो जाएगी, ओके। तो ये आप देख सकते हो ग्राफ कि कैसे UP की पॉपुलेशन बढ़ी है एक्सपोनेंशियली, राइट। एक्सपोनेंशियली तो नहीं कहूँगा, लेकिन एक स्टेबल ग्रोथ हुई है जो कि आप देख पा रहे हैं, ओके। तो 2011 के सेंसस के हिसाब से बात करें तो UP सबसे पॉपुलस स्टेट है इंडिया का, ठीक है। और अगर रिलीजन की बात करें तो यहाँ पे हिंदू की मेजोरिटी सबसे ज़्यादा है, अप्रॉक्स 80%, फिर मुस्लिम है 19%, सिख्स बहुत कम, क्रिश्चियन बहुत कम, जैन्स 0.1%, ठीक है, बुद्धिस्ट 0.10% और अदर्स 0.30। लिटरेसी रेट की बात करें 2011 सेंसस के हिसाब से तो 67.7 है, जो कि नेशनल एवरेज से कितना कम है, 7% कम है। नेशनल एवरेज था 74%। लिटरेसी रेट अगर मैन की बात करें तो 79% था और विमेन का 59%। लेकिन ये जो जो फैक्ट्स और स्टैट्स हैं ये 2011 सेंसस के हिसाब से हैं। अभी का जो 2021 में जो सेंसस होना है उसके फैक्ट्स अभी आपको थोड़े टाइम बाद मिलेंगे, तब तक को आपको इसी से काम चलाना पड़ेगा, राइट। आ, उसके बाद अगर डिस्ट्रिक्ट और सिटीज़ से रिलेटेड कुछ कुछ क्विक फैक्ट्स अगर आप देखें तो जो UP का जो स्टेट है वो 18 डिवीजन्स में डिवाइडेड है, जिसमें 75 डिस्ट्रिक्ट हैं। इसकी कैपिटल लखनऊ है। 9 नवंबर 2000 को एक नया स्टेट उत्तराखंड ही, इससे ही UP से ही आप बोल सकते हो कि बना था, जो कि हिमालयन रीजन में है, जिसका नाम अभी क्या है, उत्तराखंड, राइट। Uttar Pradesh से उसका खंड हुआ तो इसलिए उसको उत्तराखंड बोलते हैं। उसके बाद आ, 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 ये सारी सिटीज़ हैं जो कि नेशनल कैपिटल रीजन में इंक्लूड करी गई हैं। दिल्ली के आसपास का जितना भी रीजन है उसको नेशनल कैपिटल रीजन बोलते हैं, ओके। तो उसमें कौन-कौन सी UP की सिटीज़ हैं, मेरठ है, मुजफ्फरनगर है, गाज़ियाबाद है, गौतम बुद्ध नगर जिसको नोएडा भी बोलते हैं, बुलंदशहर है, बागपत, हापुड़ और शामली, ठीक है। ये सारी सिटीज़ हैं जो कि दिल्ली एनसीआर में इंक्लूडेड करी गई हैं।
उसके बाद अगर नॉर्दर्न मोस्ट सिटी की बात करें तो वो है सहारनपुर। साउदर्न मोस्ट सिटी की बात करें सोनभद्र। ईस्टर्न मोस्ट सिटी है बलिया। वेस्टर्न मोस्ट सिटी है शामली। लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट मैंने आपको पहले भी बताया था लखीमपुर खीरी। स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो भदोही, संत रविदास नगर। लार्जेस्ट सिटी कानपुर है और स्मॉलेस्ट सिटी ककराला है, राइट। उसके बाद ये कुछ India की डिस्ट्रिक्ट वाइज, सॉरी, या India की डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ रैंक्स हैं। पॉपुलेशन वाइज अगर आप बात करें इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद, आजमगढ़, लखनऊ, कानपुर नगर, बरेली, राइट। तो ये एक बार ये आप देख लीजिएगा। उसके बाद अगर अगर आप UP की बात करें, सॉरी, अगर आप आ, आ, ये सारी ही UP के डिस्ट्रिक्ट हैं, राइट। तो इसमें आप देखिए कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इलाहाबाद की है जिस और India में उसकी रैंक थर्टीन है, राइट। उसके बाद अगर Rivers की बात करें तो ये UP की कुछ Rivers हैं जिसमें कि आप देखते देख सकते हो गंगा और यमुना, जिसके बारे में बहुत सभी लोग जानते हैं, लेकिन और जो रिवर हैं जो लोग मिस कर जाते हैं वो हैं बेतवा, चंबल, धसान, गंडक, घाघरा, गोमती, केन, रामगंगा, सोन रिवर, टोंस, यमुना, ठीक है। तो इन ये सारी जितनी भी नदियाँ हैं कहीं ना कहीं जो बड़ी नदियाँ हैं उनकी ट्रिब्यूटरीज हैं, लेकिन सारी नदियों के मैंने आपको नाम दे दिए हैं, ओके। उसके बाद अगर UP के culture की बात करें तो UP के culture में देखिए अगर आप पांच चीज़ें अगर आप कंसिडर करो तो UP का culture उनसे मिलके बनता है। Festivals of Uttar Pradesh, Uttar Pradesh के कस्टम्स और ट्रेडिशन, फोक culture क्या है, ट्रेडिशनल ड्रेसेस क्या हैं Uttar Pradesh की, और फूड ऑफ Uttar Pradesh क्या है, राइट। तो अगर आप आ, अगर आप ये भी मान अगर आप culture की बात करें तो ये माना जाता है कि UP हमेशा से लैंड ऑफ नवाब, राम और बुद्धा रहा है। तो अगर आप नेशनल फे, फेस्टिवल्स जैसे कि होली, दिवाली और मकर संक्रांति के हटा दें तो इसके अलावा भी कई सारे फेस्टिवल्स हैं जो कि UP में सेलिब्रेट किए जाते हैं, जैसे कि छठ पूजा हो गई, ठीक है। ये बहुत ही आप बोल सकते हो वाराणसी में बहुत ज़्यादा इसको मनाया जाता है और पूरी कंट्री से टूरिस्ट आते हैं वहाँ पे उसको देखने। इस फेस्टिवल में क्या होता है कि लोग सूरज भगवान की पूजा करते हैं, जिनको गॉड ऑफ एनर्जी भी बोला जाता है, और ऐसा बोलते हैं कि उनकी पूजा करने से जो इनक्यूरेबल डिसीजेज होती हैं जैसे कि लेप्रेसी, वो भी क्योर हो जाती है, राइट। उसके बाद आ, बहुत सारे आ, मेले भी लगते हैं UP में जिनको फे, आप फेयर बोलते हो, जैसे कि कुंभ मेला, माघ मेला, अर्ध मेला, ये सारे ही बहुत ही एंथुसियाज्म के साथ इलाहाबाद में सेलिब्रेट करे जाते हैं। उसके बाद इलाहाबाद को आप बोल सकते हो जिसका अभी नाम बदल के प्रयागराज रख दिया गया है, ओके। यहाँ पे आ, इन जितने भी ये जो मेलाज हैं, इस जैसे आप कुंभ मेला की बात करें तो बहुत ज़्यादा भीड़ इस समय आती है पूरी दुनिया से, ठीक है। तो ये आप ये बोल सकते हो कि एक तरह का सबसे बड़ा यहाँ पे आप बोल सकते हो कि अमेलगमेशन होता है यहाँ पे, ठीक है। तो उसके बाद मथुरा एक और बहुत फेमस सिटी है होली फेस्टिविटीज़ के लिए, और वो लैंड ऑफ लॉर्ड कृष्णा माना जाता है। और यहाँ पे बहुत सारे फेस्टिवल्स सेलिब्रेट किए जाते हैं जैसे कृष्ण जन्माष्टमी, राधा अष्टमी, गोवर्धन पूजा, ठीक है। और जितने भी आप बोल सकते हो कि जो कृष्णा के डिवोटीज़ हैं वो मथुरा विजिट करते हैं, मथुरा वृंदावन।
वहाँ पे फॉर अर्ली मॉर्निंग डिप, और फिर वहाँ पे आरतीज होती हैं, पूजा होती हैं, बहुत ही वंडरफुल साइट होती है। ओके, मथुरा और वृंदावन तो आपको एक बार ज़रूर होके आना चाहिए। उसके बाद जो Uttar Pradesh के जो लोग हैं वो बहुत तरीके से एक ही culture फॉलो करते हैं, ठीक है, कि उनका ये मानना है, जैसे कई लोग ये मानते हैं कि गंगा में डुबकी लगाने से कई सारे पाप धुल जाते हैं, इस तरीके के ट्रेडिशन, राइट। और Uttar Pradesh में तो बहुत सारे घाट हैं, गंगा घाट, गंगा पे, ठीक है, और भी जैसे सबसे फेमस आप बोल सकते हो कि जो अब बोला जाता है कि अगर आप संगम में डुबकी लगाओगे तो आपके बहुत सारे पाप धुल जाएंगे। तो इलाहाबाद एक तरीके से जहाँ अब प्रयागराज में जो संगम है वो वर्ल्ड रिनोड आप बोल सकते हो कि जगह है जहाँ पे तीन नदियों का मिलन होता है, गंगा, यमुना और सरस्वती, ठीक है। तो ऐसा भी कहा जाता है कि इसमें डुबकी लगाने से पापों का तो नाश होता ही है, लेकिन आप रीबर्थ के साइकिल से भी फ्री हो जाते हो। तो अगर आप एयरपोर्ट्स की बात करें तो लखनऊ एयरपोर्ट, लखनऊ में एयरपोर्ट है जिसका नाम है चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वाराणसी वाले एयरपोर्ट का नाम है लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। देखिए डायरेक्टली ही कभी-कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं इस पे कि लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है, राइट, इस तरीके से। तो वो वाराणसी में है। आगरा एयरपोर्ट जिसको खेरिया एयरफोर्स स्टेशन भी बोलते हैं, कानपुर एयरपोर्ट जिसको चकेरी एयरपोर्ट भी बोलते हैं, आ, गोरख एयरपोर्ट श्री महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट इसका नाम रख दिया गया है। इलाहाबाद एयरपोर्ट इसको बमरौली एयरपोर्ट भी बोलते हैं, और हिंडन एयरपोर्ट जो कि गाजियाबाद में है। ओके, अगर आप Flora and Fauna की बात करें UP के, तो UP की Flora Fauna बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हो कि आ, आ, बहुत ज़्यादा रिच है बायोडाइवर्सिटी में UP. फॉरेस्ट एरिया लगभग 6.88% है। ओके, और जो गैंजेटिक प्लेन्स में आ, जो टेराई और बाबर रीजन है वहाँ पे सबसे ज़्यादा जंगल हैं, और तीन कैटेगरीज में वहाँ के जंगल आप डिवाइड कर सकते हो, wet tropical deciduous forest, dry tropical deciduous forest और ट्रॉपिकल थॉर्नी फॉरेस्ट। ये आपको याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, Folk Dances की अगर आप बात करें तो यहाँ पे UP में स्वांग, रासलीला, चारकुला डांस, नौटंकी, अहीर डांस, ये फेमस Folk Dances हैं। ओके, Tribes की बात करें तो Agariya tribe, Ahiriya, Bag tribe, Bind tribe, Patari tribe, ये फेमस Tribes हैं UP की। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं ये पॉइंट जितने भी मैं आपको बता रहा हूँ, डायरेक्टली इन पे क्वेश्चंस आ जाते हैं, राइट। उसके बाद अगर Dams की बात करें तो ओबरा डैम है जो कि ओबरा सिटी सोनभद्र में लोकेटेड है, रिवर रिहैंड पे। देखिए रिहैंड रिवर सोन रिवर की ट्रिब्यूटरी है। फिर राजघाट डैम है, Uttar Pradesh और मध्य प्रदेश रिवर बेतवा पे ये प्रोजेक्ट है। फिर रिहैंड डैम है तो वो रिहैंड नदी पे है जो मैंने आपको बताया कि आ, सोन रिवर की I mean tributary है। उसके बाद चंद्रप्रभा डैम है जो कि चंदौली में है, ओके, और वो रिवर करमनाशा पे है। उसके बाद आ, ये कुछ Flora and Fauna से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ, आपको काफ़ी यूज़ में आएंगी ये सारी चीज़ें। ओके, तो अगर आप रिवर कोर्सेज की बात करें, उनके अलोंग जो सबसे ज़्यादा पेड़ आ, उगते हैं वो हैं शीशम के। आ, अगर आप विंध्यन जंगलों की बात करें, वहाँ पे टीक, महुआ, सलाई, चिरौंजी, तेंदू, ये सारे पेड़ पाए जाते हैं। ओके, अगर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे है कि जो बीड़ीज़ में जैसे जो इंडियन सिगरेट्स होती हैं जिनको बीड़ी बोलते हैं, उसमें जो पत्ती का इस्तेमाल होता है वो तेंदू पेड़ की पत्तियों का इस्तेमाल होता है, ठीक है। उसी तरह जो केन होती है, ठीक है, जो आ, उसको जो गन्ने की जो लकड़ी होती है उसको बास्केट्स और फर्नीचर बनाने में कई बार यूज़ किया जाता है, तो इस तरीके से, राइट। उसके बाद अगर आप एनिमल्स की बात करें तो Uttar Pradesh के जंगल में जो जानवर पाए जाते हैं वो है tiger, leopard, wild bear, sloth bear, चीतल, सांबर, jackal, porcupine, jungle cat, hare, squirrel, ठीक है, फॉक्स, इस तरीके से। और जो मोस्ट कॉमन बर्ड्स हैं वो हैं pigeon, dove, jungle fowl, quail, bulbul, kingfisher, woodpecker, okay. तो इस तरीके से। तो जो एलिफेंट अगर आप देखें, हाथियों की अगर बात करें तो वो तिराई और फुटहिल्स रीजन में पाए जाते हैं। चिंकारा और सैंड ग्राउस जो हैं वो ड्राई Climate प्रेफर करते हैं और विंध्यन फॉरेस्ट में होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ फौना से, Flora और Fauna से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स थे। Climate की अगर आप बात करें तो जो Uttar Pradesh का जो Climate है वो ट्रॉपिकल मानसून टाइप का है, ठीक है। और जो एवरेज टेम्परेचर की अगर आप बात करें तो वो वेरी करता है तीन से चार डिग्री जनवरी टू 43 टू 45 डिग्री मई और जून में, ठीक है, इसके बीच वेरी करता है टेम्परेचर। और तीन डिस्टिंक्ट सीजन हैं UP के, winter from October to February, summer from March to mid June और rainy season from June to September. ये तीन सीजन मेनली देखने को मिलते हैं Uttar Pradesh में, ठीक है। और अगर आप बारिश की बात करें तो जो प्लेन एरिया है वहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है और ये डिक्रीज़ करती जाती है नॉर्थ वेस्ट की तरफ। और फ्लड्स जो हैं इस स्टेट में, फ्लड्स एक तरह का रिकरिंग प्रॉब्लम है और बहुत ज़्यादा क्रॉप्स और लाइफ प्रॉपर्टी को डैमेज करते हैं। उसके बाद लेक्स की अगर बात करें तो बारुआ सागर ताल है जो कि झांसी में है, फिर बेला सागर लेक जो कि महोबा में है, ओके। उसके बाद चितौरा झील <clears throat> जो कि चितौरा विलेज में है, ओके। तो ये गोंडा रोड पे है, ओके। गोंडा भी एक डिस्ट्रिक्ट आप बोल सकते हो कि सिटी है, आ, या आप बोल सकते हो कि ये आठ किलोमीटर है बहराइच सिटी से चितौरा झील। उसके बाद दरवान लेक, आ, ये कटहरी में है, कटहरी अंबेडकर नगर डिस्ट्रिक्ट में है। गोकुल बैराज, ये ऑल्सो मथुरा बैराज भी बोलते हैं, ये यमुना रिवर पे है गोकुल में। फिर Keetham lake also known as Sur Sarovar, तो ये आगरा में आपको मिल जाएगी, ठीक है। Agra Delhi highway N H two वहाँ पे आपको मिल जाएगी। उसके बाद मोती झील, ये कानपुर में है, जिसको लंग्स ऑफ कानपुर भी बोला जाता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राजा का ताल, राजा का ताल आप बोल सकते हो कि सेनापति ने, जो महाराजा छत्रसाल के सेनापति है उन्होंने बनाया था, ठीक है। ये है नेशनल हाईवे उन्नीस पे, बारा ताल, ओके, इसको लोकली बारा ताल भी बोला जाता है। उसके बाद रामगढ़ ताल लेक, ये गोरखपुर के पास है। सिंध, उसके बाद अगर आप, सॉरी, ये हटा दीजिए आप, बर्ड सेंचुरी, यहाँ पे दहर झील है, ठीक है, तो इसको दहर झील पहले बोला जाता था, अब ये सांदी बर्ड सेंचुरी नाम से यहाँ पे बन गई है, ओके। उसके बाद सेखा झील की अगर आप बात करें तो ये विलेज सेखा में है, सत्रह किलोमीटर अलीगढ़ से। सूरहा ताल ये बलिया डिस्ट्रिक्ट में है, इस तरीके से। उसके बाद अब एग्रीकल्चर पे आते हैं, तो एग्रीकल्चर की बात करें तो UP Uttar Pradesh है वो largest producer of food grains and oil seeds है पूरे देश में। Uttar Pradesh की लगभग 59% पॉपुलेशन एम्प्लॉयड है एग्रीकल्चर सेक्टर में। और अगर आप Uttar Pradesh की बात करें तो इसको sugar cane bowl of India भी बोला जाता है, क्योंकि ये one half of total sugar cane जो भी कंट्री में प्रोड्यूस हो रही है वो UP में प्रोड्यूस होती है। मेन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की अगर आप बात करें तो wheat, rice, wheat, rice, maize, barley, gram, sugar cane, potatoes, pulses और ऑयल सीड्स हैं, ओके। उसके बाद अगर आप बात करें आ, तीन डिस्ट्रिक्ट आप बोल सकते हो कि सबसे ज़्यादा जहाँ पे आम की आ, खेती होती है वो है लखनऊ, सहारनपुर और बुलंदशहर। प्रतापगढ़ और इलाहाबाद की बात करें तो वो बिगेस्ट प्रोड्यूसर हैं आंवला के। शाहजहाँपुर और फर्रुखाबाद है बिगेस्ट प्रोड्यूसर गुआवा के, ठीक है। बाराबंकी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ ओपियम, ठीक है, जिसको अफीम भी बोला जाता है। गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट Uttar Pradesh, वहाँ पे ही ओपियम फैक्ट्री है सिर्फ। उसके बाद सबसे ज़्यादा लीची प्रोडक्शन सहारनपुर और मेरठ डिस्ट्रिक्ट में होता है। सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट Uttar Pradesh का जो है वहाँ पे संतरा भी सबसे ज़्यादा होता है। अगर आप वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ की बात करें तो ये इतनी सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं UP में, आप इनको एक बार देख लीजिएगा। जो फेमस है वो है Ranipur wild life sanctuary, okay. उसके बाद national park, Dudhwa national park है UP में, Lakhimpur I mean Lakhimpur Kheri district में है ये नेशनल पार्क। उसके बाद टाइगर रिजर्व की बात करें तो तीन टाइगर रिजर्व हैं, Dudhwa tiger reserve, Pilibhit tiger reserve और Amangarh tiger reserve. Nuclear power plant Narora atomic power station है। उसके बाद अगर इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो सीमेंट प्लांट आपको मिल जाएंगे मिर्ज़ापुर, जो कि विंध्या रीजन में है। बांदा रीजन में आपको बॉक्साइट बेस्ड एल्यूमिनियम का प्लांट मिल जाएगा। और इलेक्ट्रॉनिक Industry आप बोल सकते हो सबसे ज़्यादा UP, दिल्ली, एनसीआर और लखनऊ कानपुर कॉरिडोर में है, जहां पे बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक यूनिट की प्रोडक्शन होती है। सैमसंग का सबसे बड़ा प्लांट आप बोल सकते हो कि नोएडा में है, ओके। प्रयागराज एक मेजर इंडस्ट्रियल सेंटर बन चुका है, जहाँ पे बहुत सारी I mean reputed industries हैं, उनमें से कुछ ये नाम दे रखे हैं, Alstom, ITI limited, Bharat pumps, इस तरीके से। सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियल आप बोल सकते हो कि डेवलपमेंट आप बोल सकते हो कि जो दिल्ली एनसीआर वाला रीजन है वहाँ पे, और मेन अगर आप UP सेंट्रल UP की बात करें तो प्रयागराज में, ठीक है। उसके बाद इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो प्रयागराज नैनी बारा इन्वेस्टमेंट जोन है, ठीक है, उसको वर्ल्ड बैंक जिसको फंड कर रही है, वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है। वाराणसी वर्ल्ड फेमस सेंटर है किसके लिए? एम्ब्रॉयडर टेक्सटाइल के लिए। लखनऊ चिकन एम्ब्रॉयडरी के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है, जहाँ पे 2000 से भी 200 साल पुरानी आप बोल सकते हो कि चिकन एम्ब्रॉयडरी फेमस है। Uttar Pradesh fifteen percent of total fabric production of the country जो है उसको 15% कंट्रीब्यूट करता है UP. वाराणसी की अगर आप बात करें तो यहाँ पे डीजल इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स भी बनते हैं और largest diesel locomotives manufacture in India में है ये वाराणसी वाला बनारस लोकोमोटिव वर्क जिसको बोलते हैं। आगरा और कानपुर की सेंटर्स हैं, जो लेदर की जितनी भी फैक्ट्रीज़ हैं वो आगरा और कानपुर में आपको मिल जाएंगी। इवन कानपुर तो फेमस है लेदर Industry के लिए, मुरादाबाद फेमस है ब्रास वर्क के लिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आ जाते हैं कई बार एग्जाम्स में। और मुरादाबाद जो मोर हाँ, और मेरठ आप बोल सकते हो कि वो बिगेस्ट गोल्ड मार्केट है एशिया में, ठीक है। और it is one of the largest exporter of sports related items और music instruments of the country. तो और अगर बात करें बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट की, उसको खुर्जा पॉटरी वर्ल्ड वाइड इसकी फेमस है। सिकंदराबाद की अगर बात करें तो वहाँ पे बहुत सारी नेशनल और मल्टीनेशनल कंपनीज हैं जो कि काम कर रही हैं, जिसको UPSIDC ने बनाया है। तो गाइज़ ये कुछ इम्पोर्टेंट जीके थी UP स्टेट से रिलेटेड। आई होप आपको काफ़ी कुछ इससे I mean general knowledge facts मिले होंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.